आज हम pizza बनाए हैं, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही ज़बरदस्त है। ये देखिए, घर पे हम pizza बनाए हैं, बिना ओवन, बिना पेस्ट यीस्ट के, बहुत ही मज़ेदार बना है। बनाने में कोई ज़्यादा झमेला नहीं, बहुत टेस्टी बनता है। देखिए इस तरह से। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। नमस्ते दोस्तों, स्वागत है मेरे चैनल में। तो चलिए देखते हैं। तो देखिए, इसके लिए हम एक कटोरी ये मैदा लिए हैं, ये कटोरी से, और इसमें हम Baking powder डाल दिए हैं एक चम्मच, और एक चम्मच हम Baking soda डाल दिए हैं। दोनों बहुत ज़रूरी है इसमें, दोनों डालिए। स्वाद थोड़ी सा हम नमक डाल दिए हैं और थोड़ी सा हम चीनी डाल दिए हैं। और देखिए इसमें हम थोड़ी सा तेल डाल दिए हैं, रिफाइन ऑयल है। और ये देखिए, जिस कटोरी से हम मैदा लिए उसके उससे चौथाई cup हमें दही लेना है। तो दही हम थोड़ी ही डालेंगे पहले, उसके बाद कमेगा, लगेगा क्या और डलेगा इसमें तो थोड़ा डाल लेंगे। चाहे तो अब इसमें पानी भी यूज़ कर सकते हैं। तो देखिए हमारा ये dough बनकर तैयार है। अब हाथों में थोड़ी सा हम तेल इस तरह से लगा के इसे मसल के और इसे हम रख देंगे इस तरह से रेस्ट में कम, कम से कम तीस मिनट के लिए। देखिए ये तीस मिनट के बाद हम इसे देख रहे हैं, हमारा ये dough बहुत ही बढ़िया सा तैयार है। तो इसे हम अब एक बढ़िया सा लोई काट लेंगे जितना इसमें बन सकता है। तो देखिए इस तरह से हम लोई काट लिए हैं। अब इसे हम नीचे हम मैदा इस तरह से छिड़क देंगे, उसके बाद हम इसे बेल लेंगे। ज़्यादा पतली नहीं, रोटी की तरह नहीं, इसे हम थोड़ा मोटे ही रखेंगे, ये मोटा ही रहेगा pizza बेस। तो देखिए इस तरह से हम बेल लेते हैं। ये बहुत ही आसानी से बनता है, एक बार ज़रूर घर पर बनाइए। Pizza के नाम से ही मुँह से लार टपकने लगता है, तो लोग बोलते हैं कहाँ से लाएं, कैसे लाएं। तो ये अपना घर पे एक बार ज़रूर बना के देखिए और मज़े कीजिए। तो ये एक हम प्लेट लिए हैं, इसमें हम मैदा छीट दिए हैं ताकि हमारे ये तले में चिपके ना, और इस तरह से इसे हम दबाते हुए फैला लेंगे, टिन के बराबर कर लेंगे इसके। देखिए इस तरह से हम फैला लेते हैं। उसके बाद हमारा हो गया है। तो इस तरह से हम कांटे से होल कर लेंगे छोटे छोटे। इस तरह से करने से क्या होता है कि ऊपर तक बढ़िया से सिक जाता है, बढ़िया से सिक जाता है, और जो भी इस पे सब्जियां और जो डालते हैं वो बढ़िया से पक जाता है। देखिए हम ये इस तरह से सारे को होल कर लिए हैं। अभी हमारा हो गया है। तो अब हम इस पर लगाएंगे pizza sauce. आपके पास जो है pizza sauce नहीं है तो Tomato ketchup या कुछ भी ये चटनी। तो देखिए इस तरह से हम pizza sauce लगा लिए हैं। अब इसे फैलाते हुए चारों तरफ बढ़िया से हमें लगा लेना है। अब देखिए लगा लिए हैं। उसके बाद हम इसमें चीज़ है एक कद्दूकस करके हम रखे हुए थे, इसे इस तरह से हम इसे भी फैला लेंगे। तो देखिए ये हमारा चीज़ भी हमारा डल गया है, डाल दिए हैं। अब कुछ सब्जियां काट के रखें। देखिए टमाटर है, प्याज है, Sweet Corn है और शिमला मिर्च है, थोड़ी हरी मिर्च है। अब इस तरह से हमें अपने अनुसार इस पर रखिए, सजाइए बढ़िया से जैसे मन है। तो देखिए इस तरह से हम पहले शिमला मिर्च रख लेते हैं छोटे छोटे पीसेस में, बीज हमें हटा लेना है और ऊपर के हिस्सा हमें इस तरह से कट कर लेना है। और देखिए इसे हम अच्छे से सजा लेंगे, बढ़िया से रख लेंगे। एक बार बनाइए, बहुत आसानी से बनता है। ये देखिए शिमला मिर्च, आपको जो भी सब्जियां मन है सजाने के लिए यूज कर सकते हैं। तो हम इसे देखिए शिमला मिर्च डाल दिए हैं। अब इसमें हम टमाटर इस तरह से इसे भी हम बीज से बीज निकाल दिए हैं और किनारे वाले हिस्से हम लिए हैं, बीज नहीं लेना है। और देखिए प्याज हम इस तरह से मोटे मोटे साइज में लंबे स्लाइस में काट लिए हैं, इसे भी हम रख लेंगे। अगर आप प्याज नहीं खाते हैं तो इसे स्किप कीजिएगा, स्किप भी कर सकते हैं, कोई ज़रूरी नहीं है। तो देखिए इस तरह से हम इसे भी बढ़िया से रख लेते हैं। तो हमारा ये pizza देखिए कितना बढ़िया से सजा है, बहुत ही बढ़िया से गार्निश होता है। और देखिए ये हमारा हो गया। तो अब इसमें हम डालेंगे Sweet Corn, थोड़ा सा उबाल कर ले लिए हैं। तो इसे भी हम चारों तरफ बढ़िया से एक एक करके रख लेंगे। ये अगर है तो रखिए, वरना नहीं भी रहेगा कोई बात नहीं। पर अभी ये बरसात का सीज़न में भुट्टे बहुत आ रहे हैं, तो उसे आप ले सकते हैं। इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है, मिठास इसमें। अब देखिए ये हमारा हो गया है। तो इसमें हम हरी मिर्च काट के लिए हैं। आप अगर स्पाइसी खाना चाहते हैं तो डालिए, वरना स्किप कीजिए। हमें हमें थोड़ा स्पाइसी पसंद है तो इसलिए हमें हरी मिर्च भी डाल दिए हैं, इस बारीक काट के डाल दिए हैं। अब इसमें हम चीज़ के चीज़ भी हम थोड़ा सा हम ऐसे ही पपड़ी रख लिए हैं। तो अब इसमें हम चीज़ डाल देंगे। अपने हिसाब से आप चीज़ कम ज़्यादा कर दीजिए, लेकिन इसमें जितना ज़्यादा चीज़ रहता है उतना ही बढ़िया लगता है। तो देखिए इस तरह से हम चीज़ रख लिए हैं। उसके बाद ये कद्दूकस किए हुए चीज़ ऊपर से हम थोड़ा थोड़ा डाल देंगे। इससे बहुत ही बढ़िया आता है। चीज़ जितना हो सके उतना डालिए, बहुत ही अच्छा इससे टेस्ट आता है। Pizza चीज़ का ही है तो इसलिए चीज़ ज़्यादा डालिए।
तो हम चीज़ डाल दिए हैं। अब ऊपर से एक लाल मिर्च था, उसे इस तरह से हम रख लिए हैं। यह बिल्कुल ऑप्शनल है, इसका कोई ज़रूरी नहीं। तब तक हम इसमें कढ़ाई चढ़ा दिए थे और कढ़ाई में हम नमक डाल दिए हैं। उसमें एक कटोरे रख दिए हैं। अगर आपके पास स्टैंड है तो वो रखिए, मेरे पास नहीं है तो हम इस तरह से रख लिए हैं और उसे pizza उसमें डाल दिए, pizza का प्लेट, और कवर कर दिए हैं। और गैस के फ्लेम बिल्कुल मीडियम पर रखिए, बिल्कुल लो नहीं, हाई नहीं। तो देखिए इसे 10 मिनट, 10 से 12 मिनट पकाते हुए हो गया है। तो ये हमारा pizza बनकर तैयार हो गया है। इसके लिए 10 से 12 मिनट बहुत ज़्यादा समय है, इस इतना टाइम में बहुत ही अच्छा से ये हो जाता है। अब देखिए इस तरह से कट कर लेते हैं, चाकू से ही हम कट कर रहे हैं क्योंकि pizza कटर मेरे पास नहीं है, तो हम चाकू से ही काट लें, थोड़ा मुश्किल होता है पर कट जाता है। देखिए इस तरह से हम काट के दिखाते हैं। देखिए कितना बढ़िया बन गया, बिल्कुल मार्केट जैसा। और पहली बार हम pizza बनाए हैं, पूरा बहुत परफेक्ट बना है। तो एक बार ज़रूर बनाइए। अगर मेरा वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और कमेंट्स में प्यारा सा कमेंट्स ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you, take care, bye bye.